आज हम अपने खेत में लगवाने जा रहे हैं ड्रिप, लेकिन आप लोगों को बता दें कि यह जो ड्रिप है ये तो नॉर्मल है, लेकिन हम इसको बनाने वाले हैं मल्टीपर्पज ड्रिप सिस्टम, जिससे हम कोई भी फसल लगाएं हर फसल के हिसाब से हम ड्रिप को चेंज करके उसके हिसाब से यहाँ पर सिंचाई कर सकते हैं। चाहे वह धान हो, गेहूं हो, गन्ना हो, केला हो, धनिया हो, पालक हो, मूली हो, कोई भी फसल हो, हम उसके हिसाब से यहाँ पर सिंचाई का सिस्टम भी डेवलप करेंगे। तो आप लोगों को ये वीडियो अंत तक क्यों देखनी चाहिए, एक तो आप लोगों को पता लग जाएगा कि आप लोग अपने खेत में अगर ड्रिप लगवाने जा रहे हैं तो आप लोग किस तरीके से उसको मल्टीपर्पज ड्रिप सिस्टम बना सकते हैं, और इसके साथ ही साथ ड्रिप में क्या खर्चा आता है, कितना किसान को देना पड़ता है, मैं ये जो ड्रिप सिस्टम लगवा रहा हूँ इसमें कितना खर्चा आया है, इसमें मैं अपने हिसाब से क्या-क्या बदलाव किया हूँ, ये सारी डिटेल मिलने वाली है आप लोगों को इस वीडियो में। तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करके बेल का आइकन दबा दीजिए, जिससे आप लोगों को खेती बाड़ी से संबंधित सही, सटीक और व्यवहारिक जानकारी समय समय पर मिलती रहे। जब भी हम अपने खेत में ड्रिप लगाने जाते हैं तो सबसे पहले अपने खेत का एक हमें डायग्राम बनाना होता है कि जो ड्रिप सिस्टम हम यहाँ पर इंस्टॉल करवाने जा रहे हैं यह किस तरीके से होना चाहिए, तो आप लोग आसानी से समझ सके। इसके लिए हम अपने खेत का जो ड्रिप सिस्टम है यहाँ पर एक डायग्राम के माध्यम से आप लोगों को समझा रहे हैं। आप लोग देख सकते हैं ऊपर एक किनारे पर आप लोगों को सफ़ेद बिंदु दिख रही है, तो यहाँ से एक पीली लाइन कनेक्ट हो रही है। तो यहाँ पर जो सफ़ेद है ये है हमारी ट्यूबवेल, और ये जो पीली लाइन आप लोग देख रहे हैं पूरे क्षेत्र में फैली हुई है ये है मेन लाइन, और ये जो लाल वाली लाइन आप लोग देख रहे हैं ये है सब लाइन। लाल वाली लाइन पे आप लोगों को जो नीले रंग के चार गोले दिखाई दे रहे हैं ये है कंट्रोल वाल्व। इसके जरिए हम अपने खेत को आठ भागों में डिवाइड किए हुए हैं, जिसकी वजह से जहां पर हमें जब पानी की आवश्यकता होगी तब हम वहां पर दे पाएंगे। अब हमारी जो सब लाइन होती है उसमें जो कंट्रोल वाल्व दिया गया है, अब यहाँ पर जो है आप लोग काली रेखाएं देख रहे होंगे, ये है लेटरल पाइप जो कि हम दो-दो फीट पे रखे हुए हैं। तो आप लोग डायग्राम अब देख लिए हैं। अब चलिए हम बता रहे हैं कि आप लोगों को किस तरीके से इंस्टॉल किया जा रहा है। डायग्राम हम आप लोगों को इस वजह से दिखाए हैं ताकि जिस तरीके से हम अपने खेत में ड्रिप इंस्टॉल करवा रखे हैं उसको आप लोग आसानी से समझ सकें, और आप लोग अपने खेत के लिए भी जब डायग्राम बनाने जाएँ तो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा आसानी हो। डायग्राम अब हम लोग देख लिए हैं। अब हम लोग देखते हैं कि इसका इंस्टॉलमेंट कैसे किया जाएगा। तो जब भी आप लोग ड्रिप सिस्टम लगवाने जाते हैं तो जो डायग्राम आप बनाए होते हैं उसके हिसाब से आप लोगों को दो फीट गहरा आप लोगों को गड्ढा करवाना होता है, और ये जो गड्ढा करवाना होता है यह किसान की जिम्मेदारी होती है, बाकी इंस्टॉलेशन वगैरह की जो जिम्मेदारी रहती है यह कंपनी की रहती है। तो यहाँ पर जो हम मेन लाइन डाल रहे हैं यह तीन इंच जो पीवीसी फ्लेक्सिबल पाइप आती है उसका डाला जा रहा है, और यहाँ पर जो सब लाइन रहेगी यह ढाई इंच की रहेगी। यहाँ पर हमारी जो पीवीसी पाइप है, चाहे वह मेन लाइन की हो या सब लाइन की हो, यह 20-20 फुट के टुकड़े में आती हैं। तो जो टुकड़े होते हैं उनको सॉल्वेंट के जरिए इस तरीके से जोड़ दिया जाता है और जोड़ने के बाद जो हमारी मेन लाइन होती है उसको हम इस जो नाली खुदाई गई है इसमें डाल देते हैं। मेन लाइन को हम लोग तो गड्ढे में डाल दिए हैं, लेकिन जो हमारी सब लाइन है इस पे हम लोग दो-दो फीट की दूरी पे दो-दो होल करते हुए चलेंगे। अब यह दो-दो फीट पे इस वजह से किया जा रहा है, जैसे अगर हमारे केले की फसल है जो कि छः-छः फीट पे उसकी लाइनें हैं, तो यहाँ पर हम दो फीट छोड़ करके जो सेलेक्ट कर सकते हैं, बाकी जो हमारी ड्रिप लाइन रहेगी उसको हम बंद रख सकते हैं। और दूसरी तरफ यहाँ पर जो दो होल आप लोग देख रहे हैं, एक जाएगी पूरब की तरफ, एक जाएगी पश्चिम की तरफ। तो ये दो होल एक लोकेशन पे इस वजह से किए जाते हैं और दो-दो फीट पे यह होल किए जा रहे हैं। इसकी वजह से जैसे अगर हमको कभी फूल गोभी, पत्ता गोभी, धनिया, मूली, पालक या फिर अन्य कोई भी फसल लगानी होती है तो उसके हिसाब से यहाँ पर एक ही बार में जो ड्रिप का सेटअप है यह कर दिया जा रहा है। अब यहाँ पर जो ड्रिल किया गया था तो जो होल बना था वहाँ से पानी लीकेज ना हो तो इस वजह से वहाँ पर एक रबड़ लगाया जाएगा और रबड़ लगाने के बाद जो आप लोग देख रहे हैं इसको बोलते हैं टेक ऑफ। टेक ऑफ लगाने के लिए एक छोटा सा यंत्र यहाँ पर लिया गया है जिसकी सहायता से बहुत ही आसानी से टेक ऑफ यहाँ पर लग जाता है। और जब टेक ऑफ लग जाता है तो उसके बाद जिसमें हमारी लेटरल पाइप कनेक्ट की जाएगी उसको लिया जाता है। अब इसकी जो लंबाई होती है इस तरीके से निर्धारित की जाती है कि जितनी गहराई का हम यहाँ पर नाली खुदाई किए थे अपनी मेन लाइन और सब लाइन को डालने के लिए, उतना प्लस हमारा एक फीट लगभग यह बाहर होना चाहिए। तो जिस तरीके से आप लोग देख रहे हैं ये 16 एम एम की पाइप है, इसको हम इस तरीके से लेकर के यहाँ पर जो टेक ऑफ लगा हुआ था इसके ऊपर जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं लगाया जा रहा है, सेम इसी तरीके से लगा देंगे। और जब यह लग जाएगा तो हमारी जो मेन लाइन है और हमारी जो सब लाइन है ये पूरी तरीके से तैयार हो जाते हैं। फिर इनको यहाँ पर डाल दिया जाता है। एक चीज़ आप लोगों को बताते चले कि यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे कि दोनों ही पाइप जो है एक ही तरफ है। तो अब ये जो दोनों पाइप एक ही तरफ हैं, इनको बाद में घुमा करके एक को पूरब की तरफ कर दिया जाएगा, एक को पश्चिम की तरफ कर दिया जाएगा। तो अभी लगाने में आसानी हो सके तो इस वजह से दोनों को एक ही तरफ लगाया जा रहा है। अब यहाँ पर ड्रिप का सिस्टम तो हमारा तैयार हो गया है, लेकिन हम आप लोगों को बता रहे थे कि जो ड्रिप सिस्टम हम यहाँ पर लगवा रहे हैं इसको हम बनाने वाले हैं मल्टीपर्पज़। तो आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर जो हमारी मेन लाइन है उसको काट करके यहाँ पर एक टी लगाया जा रहा है और ये जो टी लगाया जा रहा है एक जाएगा पूर्व की तरफ, एक जाएगा पश्चिम की तरफ। तो इन फ्यूचर जैसे हमें कभी फ्लड इरिगेशन करना हुआ अपने खेत में तो ये जो टी है इस पर लगा रहेगा ढक्कन और इस ढक्कन को खोल करके हम वहाँ पर आराम से सिंचाई कर सकते हैं। और इस तरीके से हम आठ लोकेशन पे टी लगवाए हुए हैं, जिसकी वजह से फ्यूचर में चाहे हम धान, गेहूं या कोई भी खेती करें, अगर हमें वहां पर फ्लड इरिगेशन की ज़रूरत है और ड्रिप की आवश्यकता उस समय हमें वहां पर नहीं है, तो ऐसे में हमें नाली बना करके या जो लपेटा पाइप होता है इसको लगा करके खेत के हर कोने में पानी पहुंचाने के लिए दिक्कत नहीं होगी। जस्ट हम वहां पर ट्यूबवेल ऑन करेंगे और ये ढक्कन जो आप लोग देख रहे हैं ये खुला रहेगा, जिसकी वजह से यहाँ पर आसानी से पानी आ जाएगा और बगैर नाली बनाए, बगैर ज़्यादा मेहनत किए, सिर्फ एक ढक्कन खोल देने से हम आराम से फ्लड इरिगेशन कर पाएंगे। अभी फ़िलहाल के लिए आप लोगों को ऐसा लग रहा होगा कि ये चीज़ें आप लोगों को कुछ ज़्यादा समझ में नहीं आ रही हैं, लेकिन आप लोग एक ऐसा काम कीजिए कि इस वीडियो को पूरा देखिए। इसके बाद जब सेटअप हो जाएगा, जब हम ड्रिप को चालू करेंगे तो फिर सेम इसी तरीके से एक वीडियो हम आप लोगों के लिए बनाएंगे कि देखिए अब किस तरीके से सेटअप हुआ है, क्या चल रहा है। अब यहाँ पर जो हमारा वेंचुरी सिस्टम है, फिल्टर सिस्टम है, लगाने जा रहे हैं, तो आप लोग देख रहे हैं जो छप्पर है इसके अंदर से जो हमारा मोटर लगा हुआ है वहाँ से ये पाइप आ रही है और जो हमारा यहाँ फिल्टर सिस्टम है, वेंचुरी सिस्टम है, इसको यहाँ पर लगाया जा रहा है। जो प्रेशर गेज होते हैं, जो एयर और जो एयर वाल्व होते हैं, ये भी यहाँ पर लगा दिया गया है। अब आप लोग देख रहे हैं ये जो पाइप लगाया जा रहा है ये वेंचुरी सिस्टम के लिए लगाया जा रहा है। यहाँ पर जो है दो वाल्व लगाए जा रहे हैं, तो एक में लग गया है, ये दूसरी तरफ का है। तो आप इसके ऊपर जो सबसे बड़ा वाल्व ऑरेंज कलर में देख रहे हैं वही है। उसको जब हल्का सा बंद किया जाएगा तो जो यहाँ पर प्रेशर क्रिएट होता है, जिसकी वजह से वैक्यूम बन जाता है और उसके बाद जो हमारे लिक्विड फर्टिलाइजर होते हैं जिनको हम टैंक में घोले होते हैं, वह यह खींचना शुरू कर देता है और हर पौधे तक बराबर मात्रा में आराम से पहुंचा देता है। तो ये सिस्टम वेंचुरी का है। वेंचुरी के लिए हम आप लोगों के लिए एक स्पेशल वीडियो लेकर के आएंगे। तो जब यहाँ पर हम फिल्टर लगा रहे हैं तो आप लोग देखेंगे कि हमारे खेत में जो सैंड फिल्टर होता है यह नहीं लगा हुआ है। तो आप लोगों को बताते चले कि हमारे ट्यूबवेल में नाम मात्र का भी बालू नहीं आता है, जिसकी वजह से सैंड फिल्टर यहाँ पर नहीं लगाया जा रहा है और ये जो नॉर्मल फिल्टर है यही लगाया जा रहा है। जब यह ख़राब हो जाएगा तो निकाल करके इसको साफ़ कर दिया जाएगा और उसके बाद फिर से इसको लगाया जा सकता है। और यहाँ पर कई प्रकार के वाल्व होते हैं जिसके ज़रिए आप लोग इसकी सफाई कर सकते हैं, या एक्स्ट्रा अगर आप लोगों को पानी निकालना है तो वो आप लोग पानी भी निकाल सकते हैं। तो हमारा यहाँ पर जो सेटअप है यह पूरी तरीके से तैयार हो चुका है। अब आप लोगों का मेन सवाल होगा कि हमारा यहाँ पर जो खर्चा है यह कितना आया और हम कितने एरिए में ड्रिप सिस्टम को लगवाए हुए हैं। तो आप लोगों को बताते चले कि जो हमारा एरिया है यह चार दशमलव छः नौ एकड़ में लगा हुआ है, जो कि लगभग एक दशमलव नौ हेक्टेयर के आसपास का एरिया हो जाता है। इसमें हमको देने पड़े हैं पचपन हज़ार नौ सौ साठ रुपये। बाकी हमको इसमें जो सब्सिडी मिली हुई है यह दो लाख सैंतालीस हज़ार तीन सौ चालीस रुपये हमें सब्सिडी मिली हुई है। हमारा यहाँ पर ड्रिप सिस्टम पूरी तरीके से इंस्टॉल हो चुका है और इसका सक्सेसफुल ट्रायल भी हो चुका है। लेकिन अब हम एक वीडियो और अभी आप लोगों के लिए लेकर के आएंगे कि इंस्टॉलेशन के बाद किस तरीके से इसको संचालित अच्छे से किया जा सकता है। तो वह वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ड्रिप से रिलेटेड अगर आप लोगों को कोई प्रश्न है तो उसको कमेंट सेक्शन में आप लोग पूछ सकते हैं, उसके ऊपर भी हम वीडियो लेकर के आएंगे और आप लोगों को अच्छी तरीके से बताएंगे।